आपके science teacher श्वता में बचो class 10 का मारा chapter चल रहा है periodic classification of elements और जिसमें आज हम study करने जा रहे हैं part 18 और आज का मारा topic है बचो ionization enthalpy तो सबसे पहले बचो ionization enthalpy को समझते हैं इस एक example के द्वारा example समझने के बाद हम देखेंगे इसका definition देखें example मैंने ले लिया sodium और sodium का ionization enthalpy क्या होता है यह concept ionization enthalpy concept क्या होता है यह हम देखेंगे sodium के example से okay तो मैंने sodium ले लिया अब मैं ionization process करने जा रही हूं जिसके लिए मुझे energy देने की जुरुत पड़ेगी जिसको हम बोलेंगे ionization energy यह इसे को हम बोलेंगे ionization enthalpy तो sodium मैंने लिया जो कि sodium क्या होता है काफी reactive होता है इसलिए sodium को क्या किया जाता है कि रोसी नॉयल के अंदर डुबा करके रखा जाता है यह मैंने आपको कई बर बताया ठीक है तो sodium के बहुत ज़्यादा reactive होने की वज़े से हमने sodium को क्या कि कि रोसी नॉयल के अंदर यह डुबा रखा है और यह जो कि sodium है हमारा यह किस condition में बच्चों यह है solid state में अब हमने क्या कि यहां से किरोसीन नॉयल से sodium को बाहर निकाला यनी कि जब हम Fivealf निकाल रहे हैं तब sodium जो है वो कौनसे condition में है वह किस condition का मतलब कि है वह state है इसपा solid अभी sodium को हमने solid state में ले लिया अब कि solid state वाले sodium को मैंने क्या किया है इसको energy दिया अब यह energy में किस रूप में मैं इसको heat दे सकती हूँ, ठीक है? मैंने इसलिए energy लिख रखा है, energy का मतलब कि ionization करने के लिए कहां किस चीज़ की requirement है, energy आप उसको heat के form में भी दे सकते हैं, light के form में भी दे सकते हैं, electricity के form में भी दे सकते हैं, हम यहां पर क्या कर रहे है, energy दे रहे हैं, इसलिए हम बात करें liquid state में, तेकर? अब liquid state वाला azat PARA áps, sodium लिखवेट वाला जो sodium है, लिक्वेट इस स्वाला है, कि यहाँ से सोडियम के बहुत सारे atom present हैं, लेकिन अब यह क cert फोर्म में आगया है? liquid form में, यानि कि sodium के हर atom के बीच के में, जो distance होता है, दो एटम के बीच में जो distance होता है वो distance थोड़ा ज़ादा हो गया ठीक है अगर distance कम था तब यह किस condition में था solid condition में था अब distance बढ़ गया ठीक है जिसको हम क्या बुलते हैं intermolecular space तो दो atom के sodium के दो atom के बीच में जो space था वो ज़ादा हो गया यानि कि यह convert हो गया कि इसमें liquid में और solid से liquid में यह convert कैसे हुआ है तो यह convert हुआ है energy देने की बज़े से यहां तक बात समझ में आ गई यानि कि यह process क्या हुआ यह melting का process हुआ ठीक है ना melting का process हुआ यह sodium हमारा melt हो गया पिगल करके और liquid condition में आ गया अब देखिया अब हमने क्या किया कि अब इस liquid वाले sodium को भी मैंने क्या दिया energy इसको भी मैं energy बराबर supply करते जा रहे हूं तो मेरा यह sodium जो है यह किस condition में change हो गया अब यह sodium gaseous state में आ ग अब यह हमारा जो sodium है यह आ गया gaseous bomb में अब sodium के बहुत सारे जो यहां पर atom थे उनके बीच का space क्या हो गया और जादा बढ़ गया जब space sodium के बीच का बहुत कम था तो यह solid में था जब हमने इसको hit दिया तो इनके बीच का atom के बीच का space बढ़ गया थोड़ा सा तो यह liquid condition म हमने और इसको energy दिया तो इनके बीच का space और ज़्यादा बढ़ गया है ना दो atom और दूर दूर हो गया और किसमें change हो गया यह हो गया gaseous statement अब क्या करेंगे अभी भी हम इसको छोड़ेंगे नहीं अभी हम इसको और ज़्यादा heat देने वाले हैं तो हमने क्या कि इस gaseous को भी और ज़्यादा energy दिया अब मैंने बताया आपको energy किसी भी form में हो सकता है heat word इस्तेमाल नहीं करेंगे क्योंकि energy यहाँ पर किसी भी form में हो सकता है तो मैंने sodium को क्या किया और ज़्यादा energy दिया जब मैंने sodium को अब energy दिया तो अब already इनके बीच का distance दो बढ़ चुका था तो अब यह क्या करेंगे कि सारे sodium आपको यहाँ अलग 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 तो दिखाई दे रहे हैं और ज़्यादा energy ले करके sodium अपने एक electron को बाहर निकाल देगा यानि कि अब जो energy दिया यहाँ जो energy दिया उस energy का इस्तेमाल इन्होंने कैसे किया है वो एक sodium का मैंने यहाँ पर आ भी जिसे sodium क्या करता है अपने unnecess के electron को गारी है यह है सोडियम का atom है सोडियम का atom में यह nucleus nucleus के बाहर में यह पहला वाणी इसकों बोलेंगे K यह दूसरा वाला जिसकों बोलेंगे L और यह तीसरा वाला शिल जिसकों मोलेंगे M तो sodium का आऊटर मोस सबसे बाहर का तो अज़न स तो sodium का outer most cell M हुआ और M में number of electron कितने हो गए इसमें number of electron हो गए 1 तो outer most electron सबसे बाहर वाला जो electron होगा उसको ये nucleus थोड़ा loosely पकड़ा हुआ होगा nucleus पर होता है positive charge और हमारे electron पर क्या होता है बच्चो, electron पर होता है negative charge सभी electron पर होता है negative charge ये सारी बाते आपको पता है अब nucleus पर positive charge है और electron पर negative charge है इसका मतलब क्या हुआ कि nucleus सभी electron को पकड़ करके रखा हुआ है हमने पिछले वीडियो में भी बात किया था कि nucleus जो है किसी atom का nucleus उसके बाहर में जितने भी electron रहेंगे उनको वो कहीं जाने नहीं देगा सभी electron को वो क्या करता है पकड़ करके रखता है अब किस electron पर nucleus का attraction nucleus की पकड़ सबसे बहतर है तो जो electron उसके नजदीक है nucleus के एकदम पास-पास में जो electron होंगे वो closely packed होंगे है न मतलब एकदम ये nucleus जो है ना उनको बहुत ही strongly पकड़ करके रखेगा और जैसे ही थोड़ा सा उसके दूर वाले होंगे तो nucleus की पकड़ तो उन electron उपर भी है लेकिन इन electron से थोड़ा कम जो सबसे बाहर की electron होंगे जो कि nucleus यहाँ पर है positive charge यहाँ है negative charge वहाँ है दूर हो गया तो थोड़ा सा वहाँ पर attraction मतलब nucleus थोड़ा loosely पकड़ा रहेगा किसको बाहर वाले electron को तो यानि कि अगर मैं देखूं कि nucleus का सबसे ज़्यादा पकड़ किस electron पर रहेगा तो यह k वाले electron पर सबसे ज़्यादा पकड़ रहेगा उसके बाद second number पर आएंगे l वाले electron और m वाले electron जो होगा वहाँ पर nucleus की पकड़ सबसे कम होगी तो जो आपने यहाँ पर energy दिया उस energy को लेकर के electron electron क्या करेगा कि nucleus जो उसको पकड़ रखा है उसकी पकड़ को वह तोड़ेगा इस तरीके से वह पकड़ रखा है electron को ठेक है nucleus लेकि nucleus को अगर energy मिलेगा तो वह क्या करेगा भागने की कोसिज करेगा millise증 भागने की कोश़िज करेग और आपने उसकी में मदद किया थीक, भागना तो चाहता था, आपने मदद कर दिया, आपने उसको masked energy दे दिया, energy दे दिया, जो ऐसे ऐसी भागते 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 और यह निकल पड़ेगा, थैक है, तो यह क्या करेगा, यþटम को, अपने ही atom को electron अगर इसको बाहर से energy मिल जाती है तो ये क्या करेगा कि इसकी पकड़ से इसके attraction force जो इनके इनके बीच में लग रहा है इस attraction force को तोड़ करके और electron क्या होगा बाहर निकल जाएगा ठीक है बचो तो जब electron बाहर निकल गया तो अब ये जो हमारा sodium है अब इस sodium के उपर बचों आ गया इस sodium के उपर एक positive charge आ गया क्या आ गया एक positive charge और sodium के उपर positive charge आने का मतलब हुआ कि sodium iron में convert हो गया अब देखों यहाँ पर sodium से एक electron बाहर निकल गया इस सोडियम से एक इलेक्ट्रोन यहां बहार निकला हुआ है इस सोडियम से यहां एक इलेक्ट्रोन बहार निकला हुआ है तो इन सोडियम से जितने भी सोडियम है आपने उनको एनरजी जब दिया तो इन सारे सोडियम के इलेक्ट्रोन को ज्यादा इनरजी मिल गया और उस ए एक पॉस्टिव चार्ज आ जाएगा, जिस atom से दो electron निकलते हैं, तो उसके पर दो पॉस्टिव चार्ज आएगा, यहाँ sodium से एक electron निकला है, तो इसके उपर एक पॉस्टिव चार्ज आजाता है, और positive charge आते ही sodium बन जाता है, अभी तक हम sodium को atom-atom-atom कह रहे थे, लेकिन अब sodium atom नहीं है अब sodium change हो गया किसमे iron में change हो गया और ये iron में इसको change किस ने किया electron ने वो electron अगर न निकला होता तो ये iron नहीं कहलाता ये अभी भी atom कहलाता लेकिन एक electron के निकल जाने की वज़े से ये sodium जो है ये change हो जाता है किसमे iron में तो iron का formation हुआ आयन बने, है न, सोडियम आयन बनकर के तयार हुआ, तो इसे लिए इस प्रोसेस को हम बोलेंगे आयोनाइजेशन, क्या बोलेंगे बच्चों, आयोनाइजेशन, यहां पर कौन सा प्रोसेस हुआ, आयन का बनना, यानि कि आयोनाइजेशन प्रोसेस यहां पर परफॉर्म आयनिजेशन एंथेल्पी ए आयनिजेशन इनर्जी के बारे में ही हमको पर्ड़ना था फ्लिकें आब इनर्जी में यहाँ भी दिया इनर्जी हमने यहाँ भी दिया olisiani investors से कौन सा कहलाएगा कि हमारा यह first वाला in energy olisination energy ऐह नहीं नहीं वाला एनर्जी हमारा olisation energy नहीं नहीं, second वाला भी नहीं है, क्योंकि second में तो हमने क्या किया है, energy देखर के liquid को हमने gases में convert किया, तो अभी तो gases में convert हुआ है, अभी भी ये तो atom ही है ना, आयन थोड़ी बनने हैं, तो आयन में ये change हुए नहीं, इस वज़े से ये energy भी हमारा क्या था, ये energy भी ionization energy नहीं था, अब जब हमने यहां से और यहां का situation देखो, अब जब हमने इन atom को energy दिया, अभी यहां na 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 ही उस energy को हम बोलेंगे, ionization energy या ionization enthalpy, ओके बच्चों, ये पूरी system आपको ये समझ में आ गया होगा, कि ionization क्या कहलाता है, अब आप देखें definition, ionization energy is defined as the minimum amount of energy, थेक है, वह minimum amount of energy, थेक है, कम से कम उतनी energy, कम से कम उतनी energy, require to remove the, जो require है, थेक है, मतलब जरूरी है, कम से कम हो energy, जो जरूरी है, remove the most loosely bound electron, जो कि जरूरी है, most loosely bound electron, इस पूरे में सबसे हलका बंधा हुआ electron कौन सा है, सबसे बाहरवाला, जो nucleus से सबसे ज़्यादा distance पर रहेगा, यानि कि valence electron, जो सबसे distance पर है, वो loosely bound electron होगा, मतलब बंधा हुआ नहीं होगा, जादा किसके द्वारा, nucleus के द्वारा, ठीक है, rules the bound electron of an isolated neutral gaseous, ध्यान देना, isolated का मतलब होता है, एक अकेला-अकेला sodium, जब भी हम ionization enthalpy की बात करेंगे, तो sodium किसी के साथ बंधा हुआ नहीं होना चाहिए, isolated होना चाहिए, आप यहाँ पर देख रहे हैं कि मैंने यहाँ पर जो sodium लिया है, क्या इस sodium के साथ bond लगा करके कोई दूसरा भी जुड़ा हुआ है क्या, इस sodium के साथ क्या कहीं chlorine आपको जुड़ा हुआ दिखाई दे रहा है, यह इस sodium के साथ कहीं आपको hydrogen जुड़ा हुआ दिखाई दे रहा है, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, sodium हमारा अकेले है, तो अकेले ज इड्रोजन के साथ जुड़ा हुआ है या यदि ये सोडियम जो है वो क्लोरीन के साथ जुड़ा हुआ है तो किसी के साथ अगर ये सोडियम है ना तब हमको इस सोडियम के उपर वार नहीं करना है ठीक है हमको सोडियम के उपर वार कप करना है कब इसको हमको minimum energy देनी है जब ह हमारा sodium अकेले हो, ठीक है, तो पहला condition की isolated होना चाहिए, अकेला होना चाहिए, दूसरा condition gaseous state में होना चाहिए, तो देखो हमने वही सब काम तो किया है, है न, हमने sodium को अकेला किया और हमने sodium को gaseous state में लाया, ठीक है, हमने solid से ही तुरंत ionization तो नहीं कर नहीं दिया है न क्योंकि solid से हम कर ही नहीं सकते solid अगर हमारा sodium है तो उसके outer most से आप एक electron निकाल नहीं सकते हैं तो यहां से तो हम एक electron निकाली नहीं सकते liquid से भी एक electron निकाली नहीं सकते इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा हमको sodium को एक अकेला पहले item रखना पड़ेगा कि तुम इदम अकेले हो जाओ और दूसरी तुम्हारी condition क्या होने चाहिए कि तुम gases state में रहोगे तब तुम्हारे उपर वार करेंगे और तब तुम्हारे electron को बाहर निकालेंगे तो condition apply जो हो रहा है बच्चों उस पर खास focus करना है बच्चा definition लिखने में इन बातों को बहुत lightly लेते हों और लिखना भूल जाते हैं तो यह चीज़ लिखना जरूरी है ठीक है पहला क्या isolated होना चाहिए दूसरा क्या neutral होना चाहिए देखो यह neutral ठीक है neutral हो भी सकता है यह neutral नहीं भी हो सकता है ना जैसे एक electron इकल गया तुम्हारे लों की वह आयन हो गया अब हम दूसरा electron निकलने जाएंगे तो वह neutral नहीं रहेगा ठीक है तो इस बात पर आप जादा फोकस करना कि isolated होना चाहिए अकेले होना चाहिए और gaseous condition में होना चाहिए atom के form में होना चाहिए अकेले atom के form में ठीक है और molecule है ना isolated neutral gaseous atom और molecule okay the energy required to remove the first electron is called ionization energy तो एक electron को निकालने के लिए ठीक है इस एक sodium के outermost cell से एक electron को completely बाहर निकालने के लिए हमने minimum जितनी energy हमने provide किया उसी energy के amount को ही हम क्या बोलते है ionization energy okay यह देखें यह हमारा कहलाएगा ionization energy अब देखें कहरा ना isolated neutral gaseous atom और molecule अगर molecule है तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा कि molecule को अलग-अलग करना पड़ेगा क्या यहाँ पर मैंने कि भाई उसके उपर वार करना है तो सबसे पहले उसको गड़ से बाहर निकलो फिर यह देखो कि कहीं उसके साथ दुसरे तो नहीं है वह गूरुप में नहीं है ना तो गूरुप से बाहर ना चाहीए तिससे चीज़ यह देखना है कि कहीं उसके पास भी हतियार तो नहीं है नहीं जब ऐसे condition जब उसके पास हतियार नहों तब उसके उपर वार करेंगे तो एक planning होती है न तो आपको भी अनिजेशन के लिए एक planning करना पड़ेगा कि पहले उसको solid से liquid में convert करेंगे liquid से gaseous में convert करेंगे और gaseous में अब वो condition आ गया है अकेला भी है gaseous condition में भी है अब उसको हमें energy देंगे तो उसका last electron आसानी से निकल जाएगा तब उसका last electron निकलेगा और हमने जितनी energy दिया जितनी हमने ताकत लगाई इस last electron को बाहर निकालने में हमारी वही ताकत यानि कि हमारी वही energy जो होगी वो कहलाएगी ionization, enthalpy या ionization, energy जिसको I, I fire ionization और enthalpy E जिसको I E से represent किया जाता है जिसकी value change होती है अगर हमने एक electron निकाला तो जरूरी नहीं है आउटर मोस्ट हमने यहाँ वाला electron तो निकाल लिया आप सचोगी कि आपने एक electron निकाल या क्या हम दूसरा electron नहीं निकाल सकते हैं बिलकुल निकाल सकते हैं ठीक है और क्या हम पहले इस electron को ही नहीं निकाल लेगा ठीक है क्योंकि ये electron क्या है nucleus इसको बहुत ही जोरों से पकड़ रखा है ठाक है तो आप पहले इस electron को नहीं निकाल सकते हैं तो आपने जैसे इसमें से 1 electron निकाला तो क्या second electron निकाल सकते हैं? बिल्कुल निकाल सकते हैं, यह 8 electron है ना, ताकत लगाओ, इसमें से भी निकालने की कोशिस करो, हाला कि निकालना बहुत मुस्किल है, क्योंकि अब sodium को octet complete हो जाएगा, sodium is stable condition में आ जाएगा, तो अब यहां से 1 electron निकालना बहुत ही ज़्यादा मुस्किल होगा, लेकिन, 1st electron हमने निकाला, तो वो ionization enthalpy क्या कहलाएगा, वो I1 कहलाएगा, अगर हमने 2nd electron भी निकाला, तो वो कहलाएगा I2, अगर हमने 3rd electron निकाला, तो वो कहलाएगा I3, I3 की value जो है, वो सबसे ज़्यादा होती है, I2 और I1 से, मतलब हमको ताकत ज़्यादा लगाना पड़ता है अब I2 निकालने के लिए, थिकना 3rd electron निकालेंगी तो बहुत ज़्यादा ताकत लगाने पड़ेगी, सेकंडी के लिए इलेक्ट्रॉन निकालेंगे और उससे कम तकक लगाने पड़ेगी जब हम पहला वाला इलेक्ट्रॉन निकालेंगे तब इसी कम कहते हैं आयोनिजेशन एनर्जी हा मैं बात कर रहे थी यहां पर मॉलिक्यूल को क्या करना पड़ेगा अब यहां पर तो सोडियम हमारे क्या था ऐलमेंट के फॉर्म में था सारे सोडियम सोडियम थे यदि हमारा सोडियम किसी के साथ जुड़ा हुआ है ठीक है सपोस् और सी यल को दुनों को अलग करना पड़ेगा अलग करने के बाद अगर हैंने हमारा सॉलिड कर्डिशन में है तो अभी अगला एक और स्टेप इसमें बढ़ा लोगे सबसे पहले हमने अलग किया लिक्ट मिलाए गैस मिलाए तब जाकर के हमने आयोनिजेशन किया है बात आ मारा आयोनिजेशन मिनिमम जो सबसे कम हमने इनर्जी दिया और इलेक्ट्रोनिकल दिया है उसी को बस हम नोट कर लेंगे कि अच्छा सोडियम की आयोनिजेशन एंथेल्पी यह है ठीक है ना फर्स्ट इलेट्रोन के लिए आईवन यह है रिमूब दो मोस्ट लूजली इलेक्षन यानि की आउटर मोस्ट लिए उनको ही निकालने की बात हो रही है तीसारा हमको इसलेटिट पर ध्यान रखना और चौथा हमको ध्यान रखना है गैसे पर बात अपको समय आई इन पॉइंट्स पर ध्यान रखना है फोकस करना है इस वजह से मैंने यह पूरा ब् जो देनी पड़ती है ठीक है और एकम हमारे कैसा होना चाहिए आइसुलेटेड उना चाहिए गेसिस कंडिशन में और हमको जितनी एनर्जी देनी पड़ती है उसी को हम बोलते हैं अब हम क्या करेंगी बच्चों अब हम देखेंगे इसका अब यह पिश्ली बार हमने पढ़ा था ट्रेंड का मतलब वेरियेशन है ना ट्रेंड का मतलब कि ग्रूप में जब आप उपर से नीचे की तरफ आ रहे हैं तो क्या चिंजिस आ रहा है और जब आप यहां से यहां जाएंगे यानिकि लेफ्ट से जब आप राइट में जाते हैं ट्रेंड तो पहला हम देखेंगे वेरियेशन इन ग्रूप दुसरा हम देखेंगे वेरियेशन इन पिरियेड पहले ग्रूप में उपर से नीचे आने पर क्या होता है तो पहला करेक्टर में आपको क्या बताया था बच्छों एट्मिक रेडियस क्या होता है उपर से न ज़्यादा effort लगाने की सोचने की जरूत नहीं पड़ेगी है ना atomic radius से compare करके हम सारी चीजों के trends निकाल सकते हैं जो भी के return हम पड़ेंगे देखो अब इसमें बात हो रही है किसकी बात हो रही है इसमें ionization enthalpy की अब देखे radius हमने क्या देखा था आपकी atom की size आप size पर ध्यान दो हम group में आ रहे हैं उपर से नीचे की तरफ तो size क्या होता है बच्छों धीरे-धीरे size जो है वो बड़ी होती जा रही है ठीक है तो ionization enthalpy क्या है आउटरमोस सेल के जो electron है इनको बाहर निकालने में हमको जो भी energy minimum energy देनी पड़ेगी तेक है यह देखो अब आप मुझे बताओ कि यहां से electron को निकालना आसान है यहां से निकालना आसान है यहां से electron को निकालना आसान है हमको कहां ज़्यादा energy देनी पड़ेगी electron को निकालने के लिए आपके mind में size एकदम perfect बैठा हुआ है ना size की atom की size ऐसे होती है उपर से लेकर के नीची की तरफ आते हैं जैसे जैसे हम तो size बढ़ती जाती है size बढ़ने का मतलब क्या nucleus से outermost cell की बिज़ का distance बढ़ रहा है यह nucleus nucleus ही तो force लगा करके इस electron को पकड़ करके रखा है हमको उस electron को बाहर निकालने के लिए energy देने की जरोत क्यों पढ़ रही है क्योंकि वो electron किसी से बंधा है वो electron आजाद नहीं है बलकि किसी के चंगुल में फसा हुआ है कोई है जो उस electron को पकड़ करके रखा है अब उस जिसने पकड़ा है वो उसने किस ताकत से पकड़ा है उस हिसाब से आपको इसको energy देनी पड़ेगी electron को उतना power देना पड़ेगा कि तुम उसकी ताकत से अपने आपको छुडा करके बाहर आ जाओ यानि कि हमने कर दिया ionization तो जो आपको ताकत देनी पड़ेगी अब देखो यहां यहां आपको ताकत जादा लगाने पड़ेग कि कहां पर ताकत जादा लगानी पड़ेगी कहां ताकत जादा लगाने पड़ेगी जहां ताकत जादा लगाने पड़ेगी यानि कि वहां पर energy जादा provide करनी पड़ेगी तीक है आप देख रहे हैं कि nucleus से यह वाले electron काफी दूरी पर है ठीक है nucleus यहां है तो वो electron वहां है ठ यानि कि energy बहुत ज़्यदा provide नहीं करना पड़ेगा, हमने थोड़े सी भी energy दी, तो उस electron को उतने energy मिल जाएगी, कि वो इसकी पकड़ से आजाद हो जाएगा, free हो जाएगा, तो यहाँ पर energy हमको क्या करने पड़ेगी, कम देनी पड़ेगी, अगर आप यहाँ बात करिए, त पाकत ज़्यादा लगानी पड़ेगी, यानि कि आपको energy ज़्यादा provide करनी पड़ेगी, तो ज़्यादा यहाँ पर energy प्रोइड करोगे, मतलब इस electron को निकालने के लिए, आउनिजेशन enthalpy की value क्या होगी, ज़्यादा होगी, तो यहाँ ज़्यादा, उससे कम, उससे कम, उसस से आनीचे आने पर, group में top to bottom आने पर decrease होता है, कम होता जाता है, बात समझ में गया, और इस कम होने का कारण क्या है, उस बाहर वाले, वैलेंस सेल वाले electron, वैलेंस electron और nucleus के बीच का distance, यानि कि कुल मिला करके बात आ रहे है कि इस पर, atom की size पर, size बढ़ा, तो आराम से electron निक कालने में परिशानी होगी, यानि कि सारी बाते किस पर हैं, बचों, सारी बाते size पर हैं, यानि कि हम कह सकते हैं, ionization enthalpy, directly proportional to, ठीक है, directly होगा, या inversely, देखें, उल्टा है, या एक साथ है, size देखो, size छोटी, तो energy जादा, size बड़ी, तो energy कम, यानि कि relation कैसा चल रहा है, opposite relation चल रहा है, तो हो जाएगा, ये inversely proportional to, atomic, atomic radius, yes, okay, radius, तो ये हो जाएगा हमारा relationship, ओकी बच्चों, बात आपको समझ में आई, तो ये इसका relationship हो है, हमारा जो ionization enthalpy है, ionization enthalpy की value, जैसे-जैसे atomic radius, atomic radius का मतलब, आप atomic radius लिखो, ये atomic size में कर देती हूँ, और ज्यादा easy दिखेगा है, atomic size, एक है, atomic size, size बड़ी होगी, तो energy कम लगेगा, size छोटी होगी, energy ज्यादा लगेगा, ये relation क्या चल रहा है, ultra चल रहा है, तो top to bottom आपने देख लिया, अब आप देखिए, left to right है, जब हम किसी period में आएंगे, तो वहाँ पर क्या होता है, size, atom की size, धीरे-धीरे, छोटी होती जाती है, ये आपने पड़ रखा है, अब देखो, यहाँ पर size जितनी बड़ी है, फि से थोड़ा और दू है, और यहाँ electron nucleus से कितनी दूरी भी है, ठीक है, मैंने यहाँ पर, जो है, कौन सा line लिया, यहाँ पर मैं 3rd वाला line ले रही हूँ, चाहे आप कोई सा भी line लेजे, और कितने period होते हैं, 7 period होते हैं, तो इधर आपके पास 7 period है, इन 7 period में से आपकी जो इ line को ले करके चलिए, आपको situation तो सब जंग सेम दिखाई देगा, कि atom की size धीरे धीरे छोटी होते जाएगी, और जब atom की size छोटी होगी, atom की जब size छोटी होगी, तो हमारा imagination enthalpy की value क्या होते जाएगी, बड़ी होते जाएगी, यानिकि हमको energy जादा देनी पड़ेगी, बात आ nucleus के करीब, आप जड़ा यहां से electron करके दिखाओ, अगर दम है, तो यहां से electron करके दिखाओ, तो अब यह electron क्या है, nucleus एकदम इन electron को पकड़ करके रखा है, वहां से electron निकालना बहुत ही जादा कठिन काम होता है, उसमें से, क्योंकि electron बिल्कुल nucleus के पास में है, तो उसने attraction force, उससे, उस electron को पकड़ रखा है, उसको जाने नहीं देगा, बात आपको समझ में आ रही है, तो उपर से नीचे तक आने पर ionization enthalpy की value कब होती जाती है, और right to left जाने पर ionization enthalpy की value बड़ी होती जा रही है, इससे से ज़्यादा ताकत यहां, इससे से ज़्यादा ताकत यहां, य इसी के opposite में होता है एक topic जिसको study करेंगे बच्चों हम next studio में, okay, तब तक के लिए study करते रही है,